हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए एक मास recruitment लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है वैपकॉस लिमिटेड की तरफ से। एक पीएसयू है, मिनी रतन पीएसयू है। यहाँ पे से बहुत सारी वैकेंसीज निकल के आ रही हैं। कुल मिला के 95 वैकेंसीज हैं, जिसमें सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर सारे ही अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी recruitment है, जैसे कि आप देख सकते हैं site engineer, field engineer, structural engineer, बहुत सारी recruitment निकल के आ रही हैं। डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, कोई एग्जाम कोई फीस नहीं रखी गई है। तो डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। इसका नोटिफिकेशन काफ़ी कंफ्यूजिंग है, तो मैं आपको प्रॉपर डिटेल में समझाऊंगा, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो friends, welcome to my channel civil engineering destination. हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे जॉब अपडेट लाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, और आप हमें सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो भी कर सकते हैं। Link you will find it in description. बात कर लेते हैं सीधे recruitment के बारे में। तो बेसिकली जो हमारी नोटिफिकेशन है ये आप देख सकते हैं, ये ऐसे एनेक्सर्स में आ, एक नहीं चार नोटिफिकेशन निकल के आ रही है। आप देख सकते हो एनेक्सर ए है, एनेक्सर बी है, फिर वैसे ही हमारा एनेक्सर सी और डी है। तो हम चारों को यहाँ पे प्रॉपर डिस्कस कर लेंगे, लेकिन उसके पहले यहाँ पे एक जो मेन कंडीशंस होती हैं हम उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो हमारी स्पेशल टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जिसके बारे में हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो recruitment है वैपकॉस लिमिटेड की तरफ से, एक मिनी रतन पी एस यू है, जितनी भी जो वाटर से रिलेटेड ये होती है आ, करती है, प्रो प्रोजेक्ट्स बनाती है, इनके पास डैम्स हैं, इसी के अलावा ब्रिजेस हैं, टनल्स हैं। तो अगर आप काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा मौका है जैसे कि आप देख सकते हो। पहली और मेन इंपॉर्टेंट बात कि ये जो आ, आपकी पोस्ट है ये आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे रहने वाली है, बट यहाँ पे आप लोग ऑल ओवर इंडिया अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो आपकी जॉब लोकेशन है वो उड़ीसा रहने वाली है। इसके अलावा एक आध स्टेट और भी है जैसे कि राजस्थान है, वहाँ पे भी आपकी जॉब recruitment जॉब लोकेशन रहेगी, बट मेन यहाँ पे उड़ीसा के लिए ही recruitment निकल के आ रही है। इसकी जो जो नोटिफिकेशन है वो बेसिकली चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। मैं हम आपको प्रॉपर सभी के बारे में बताएंगे। पोस्ट आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल है। सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बात कर लेते हैं तो वो भी क्लियर नहीं है। हो सकता है यहाँ पे आपका एक स्किल टेस्ट हो, एक रिटन एग्जामिनेशन हो या फिर एक पर्सनल इंटरव्यू हो। बट जहाँ तक वैपकॉस का सिस्टम रहा है वो लोग हमेशा कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय के लिए आपको शॉर्टलिस्ट करते हैं। शॉर्टलिस्ट के बाद यहाँ पे आपको बेसिकली आपका इंटरव्यू हो जाता है। और यहाँ पे जो जितने भी जो आपकी क्वालिफिकेशंस हैं और जो आपका एक्सपीरियंस है वो thirty six two zero two one तक होना चाहिए। और इसकी लास्ट डेट की बात कर लेते हैं तो इसकी लास्ट डेट पंद्रह आठ दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है। ये इसकी मेन डिटेल्स हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। अब बात कर लेते हैं सीधे क्वालिफिकेशन और पोस्टों के बारे में। तो पहले हम बात कर लेते हैं एनेक्सर ए के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं, ये है हमारा एनेक्सर ए, ये इसकी पहली नोटिफिकेशन है। यहाँ पे इसकी आप आ, लोकेशन देख सकते हैं, ये है Gangadhar Meher lift irrigation project. यहाँ के लिए जो recruitment निकल के आ रही है, ऐसे तो बहुत सारी recruitment है। मिनिमम टू मैक्सिमम एक्सपीरियंस यहाँ पे recruitment निकल के आ रही है। जो हमारे मतलब की है मिनिमम एक्सपीरियंस की, हम उसी के बारे में बात कर लेंगे, एक एक करके सभी के बारे में यहाँ पे प्रॉपर डिस्कस करेंगे। पहली जो recruitment आ रही है वो यहाँ पे आ रही है, आप देख सकते हो टेक्निकल असिस्टेंट की। यहाँ पे अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा या फिर चार साल का बी ई बी टेक कर रखा है civil engineering में तो आप लोग कंप्लीटली एलिजिबल हो। अगर आप अगर आपने बी टेक किया है तो यहाँ पे आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन ड्राइंग एंड डिज़ाइनिंग। और अगर यहाँ पे आपने डिप्लोमा किया है तो आपके पास मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें आपको AUTOCAD और स्टैट की जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। एज लिमिट 35 ईयर्स रखी गई है, नंबर ऑफ वैकेंसीज वन है। सैलरी की बात कर लेते हैं तो सैलरी यहाँ पे आपको सत्रह हज़ार आठ सौ फोर्टी फाइव रुपीज़ मिलेगी। इसी के अलावा अगर आपकी पोस्टिंग यहाँ पे साइट पे होती है तो अलग से साइट का यहाँ पे साइट अलाउंस दो हज़ार रुपये अलग से आपको मिल जाएगा। ये पहली पोस्ट है। नेक्स्ट वैकेंसी निकल के आ रही है site engineer SITEENGEER electrical की। यहाँ पे सेम डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल में जिसने किया है डिप्लोमा के लिए, सॉरी बीटेक के लिए दो साल का एक्सपीरियंस है और डिप्लोमा के लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। सैलरी अगेन इसकी बीस हज़ार है और अगर आप साइट पे रहोगे तो दो हज़ार का अलाउंस अलग से मिलेगा। एज लिमिट फोर्टी है। नेक्स्ट यहाँ पे निकल के आ रही है site engineer civil. Number of vacancy same six है। क्वालिफिकेशन में अगर डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक में अगेन दो साल का एक्सपीरियंस और डिप्लोमा में पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। एज लिमिट फोर्टी ईयर्स रखी गई है। सैलरी अगेन सेम है। वैसे ही आप देख सकते हो साइट इंजी-, SITEENGEER मैकेनिकल के लिए यहाँ पे recruitment निकल के आ रही है। डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल वाले दो साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है बीटेक वालों के लिए और पाँच साल का मांग लिया गया है डिप्लोमा वालों के लिए। नंबर ऑफ पोस्ट सेम है, सैलरी भी सेम है। नेक्स्ट पोस्ट निकल के आ रही है डिजाइन इंजीनियर सिविल की। यहाँ पे भी अगर आपने डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक के लिए दो, बीटेक के लिए दो साल का एक्सपीरियंस है और डिप्लोमा वालों के लिए चार साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। आ, आपको सारा नोटिफिकेशन इसके हर एक चीज़ हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी, तो वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। Link you will find it in description. Salary again इसकी बीस हज़ार रहने वाली है। फिर, फिर नेक्स्ट वैकेंसी है एक्सपर्ट की। एक्सपर्ट में भी डिप्लोमा और बीटेक इन सिविल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, but minimum twenty year of experience मांग लिया गया है। तो जैसे मैंने आपको बताया minimum to maximum experience recruitment निकल के आ रही है। नेक्स्ट वैकेंसी है सब, sub project engineer civil. Number of vacancies आप अपने सामने देख पा रहे होंगे। एज लिमिट यहाँ पे फिफ्टी ईयर्स रख दी गई है और दस साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है, जिसके पास है वो जा सकते हैं। ये हमारी पहली पोस्ट है। नेक्स्ट पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। जो हमारा नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो है एनेक्सर बी। यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन खौजर, ख्योंजर, ख्योंजार में यहाँ पे आपकी recruitment रहने वाली है। ये आपका प्रोजेक्ट रहेगा। यहाँ पे पहली वैकेंसी निकल के आ रही है फील्ड इंजीनियर सिविल की, जहाँ पे डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं सिविल वाले। बीटेक के लिए दो साल का एक्सपीरियंस और डिप्लोमा के लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। बाकी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, फ्लाईओवर में बिल्डिंग में एक्सपीरियंस होना चाहिए। बेसिकली जो साइट का होता है एक्सपीरियंस वो यहाँ पे मैटर माना जाएगा। एज लिमिट अगेन इसकी फोर्टी ईयर्स रखी गई है। नंबर ऑफ वैकेंसीज थ्री है। सैलरी अगेन इसकी दो हज़ार है और अगर आप, आप साइट पे रहोगे तो आपको साइट अलाउंस दो हज़ार का साइट अलाउंस आपको 2000 का अलग से मिल जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी फिर है civil engineer के लिए। यहाँ पे अगेन डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है डिग्री वालों के लिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए। बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है, number of vacancies again two है, सैलरी अगेन सेम है ट्वेंटी थाउजेंड है। इसी के अलावा साइट पे रहोगे तो दो दो हज़ार का यहाँ पे अलाउंस आपको अलग से मिल जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी फिर से यहाँ पे आ रही है डिज़ाइन इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की। यहाँ पे भी आप देख सकते हो अगर डिप्लोमा या फिर अगर आपने बीटेक किया है civil engineering में तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये नेक्स्ट वैकेंसी है। फिर नेक्स्ट वैकेंसी निकल के आ रही है design slash architecture slash draughtsman की। यहाँ पे भी अगर आपने बी ई बी टेक या फिर डिप्लोमा इन सिविल या फिर आर्किटेक्चर कर रखा है या फिर अगर आपने बी आर्च कर रखा है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस और मैक्सिमम दस साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। मिनिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस है बीटेक वालों के लिए और दस साल का है यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए। एज एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है, नंबर ऑफ वैकेंसीज टू है, सैलरी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहने वाली है, बाकी दो हज़ार का साइट अलाउंस है। ये हमारा एनेक्सर बी है, ऐसे ही दो और एनेक्सर हैं। थर्ड एनेक्सर है हमारा एनेक्सर सी, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आपका जो प्रोजेक्ट रहेगा वो आपका रहेगा affordable housing project at Buddheswaram development authority BDA, ये आपका प्रोजेक्ट रहने वाला है और यहाँ पे भी recruitment निकल के आ रही है। अगेन मैक्सिमम टू मिनिमम यहाँ पे recruitment निकल के आ रही है, आप चाहे तो अपने हिसाब से देख सकते हैं। आ, पहली जो इस यहाँ पे recruitment है हमारे मतलब की फील्ड इंजीनियर की है, B E B tech and diploma in civil यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दो साल के एक्सपीरियंस है डिग्री वालों के लिए और पाँच साल का है डिप्लोमा वालों के लिए। Age limit forty years, number of vacancies eight हैं। इसी के अलावा सैलरी बीस हज़ार प्लस अलाउंसेस मिल जाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल। इलेक्ट्रिकल में अगर आपने डिप्लोमा या फिर बीटेक कर रखा है तो अप्लाई कर सकते हो। एक्सपीरियंस और सैलरी सेम है, अपने हिसाब से देख लीजिएगा। फिर नेक्स्ट वैकेंसी जो निकल के आ रही है आप देख सकते हो सेफ्टी इंजीनियर की है। यहाँ पे अगर आपने बी ई बी टेक या फिर diploma in civil mechanical electrical या फिर कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट में कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और इसी के अलावा आप देख सकते हो पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है साइट सेफ्टी में और 40 साल एज लिमिट है, नंबर ऑफ वैकेंसीज वन है। सैलरी आप अपने सामने देख पा रहे होगे पच्चीस हज़ार रखी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी है क्वालिटी कंट्रोल मैनेजमेंट की। यहाँ पे भी बी ई बी टेक और डिप्लोमा इन सिविल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है बीटेक के लेवल पे और दो साल का एक्सपीरियंस और दस साल का मांग लिया गया है डिप्लोमा के लेवल पे। एज लिमिट फोर्टी ईयर्स है, नंबर ऑफ वैकेंसीज थ्री है। सैलरी की बात कर लें तो पच्चीस हज़ार प्लस अलाउंसेस यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी है अगेन स्ट्रक्चरल इंजीनियर की, डिप्लोमा और बीटेक अगेन यहाँ पे भी एलिजिबल हैं।
यहाँ पे भी आप देख सकते हो आठ साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है बीटेक के लेवल पे। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे थ्री हैं, सैलरी पच्चीस हज़ार रखी गई है। बाकी ऐसी बहुत सारी recruitment आ रही है, आप अपने हिसाब से देख सकते हो। ये हमारी एनेक्सर सी है। अब जो लास्ट हमारी नोटिफिकेशन बचती है ये बचती है एनेक्सर डी। ये आप देख सकते हो, ये जो प्रोजेक्ट है ये हमारा, इसकी लोकेशन जयपुर रहने वाली है। Infrastructure development under district mineral foundation D M F. यहाँ पे आपका ये जो प्रोजेक्ट का टाइटल ये रहेगा। आप यहाँ पे भी चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी सारी recruitment निकल के आ रही है। आ, पहली है प्रोजेक्ट मैनेजर की, बीस साल का एक्सपीरियंस है, डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। एमटेक को प्रेफरेंस दी जाएगी, सैलरी पचास हज़ार के आसपास है। नेक्स्ट वैकेंसी है स्ट्रक्चरल इंजीनियर की, आप अपने सामने यहाँ पे देख पा रहे होगे। बीटेक और बीटेक इन सिविल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, आठ साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। नेक्स्ट वैकेंसी है क्वालिटी इंजीनियर की, यहाँ पे भी डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है बीटेक के लेवल पे और डिप्लोमा के लेवल पे दस साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है। नेक्स्ट वैकेंसी है क्वांटिटी सर्वेयर की, यहाँ पे भी डिप्लोमा और बीटेक दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है डिप्लोमा के लेवल पे और दस साल का दस साल का मांग लिया गया डिप्लोमा के लेवल पे और पाँच साल का मांगा गया है बीटेक के लेवल पे। नेक्स्ट वैकेंसी है फील्ड इंजीनियर की, minimum two year of experience and five year of experience for diploma मांग लिया गया है। बीटेक और डिप्लोमा दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज एट हैं। सैलरी अगेन इसकी twenty thousand plus two thousand आपको यहाँ पे आपका साइट अलाउंस मिल जाएगा। ऐसी बहुत सारी recruitment आ रही हैं, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी recruitment निकल के आ रही हैं, अलग अलग प्रोजेक्ट्स हैं, वहाँ पे से अलग अलग recruitment निकल के आ रही हैं। आप लोग चाहो तो एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई भी कर सकते हो, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, तो बेसिकली यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आप एक ये फॉर्म देख पा रहे होगे, ठीक है। ये फॉर्म का आपको प्रिंट आउट लेना है। प्रिंट आउट लेने के बाद फॉर्म प्रॉपर भरना है। भरने के बाद अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपके सर्टिफिकेट्स हो गए, मार्कशीट्स हो गए, आपके एक्सपीरियंस CERTIFICATE हो गए, वो सब आपको यहाँ पे प्रॉपर स्कैन करके उसकी एक पीडीएफ बना लेनी है और वो पीडीएफ आपको भेज देनी है, जो आप यहाँ पे मेल आईडी देख पा रहे हो। आ, हाँ, यहाँ पे आप लोग जो मेल आईडी देख पा रहे हो, ये आप देख पा रहे हो recruitment wapcos B B S R at the rate Gmail dot com, यहाँ पे आपको भेज देना है और इसकी लास्ट डेट पंद्रह आठ दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। आ, तो इसकी हर एक चीज़ मैंने आपको समझा दी है। काफ़ी बड़ी नोटिफिकेशन है, काफ़ी अच्छी recruitment है, बहुत सारों के यहाँ पे जॉब लगने वाली है। वैपकॉस काफ़ी अच्छी पीएसयू है, काम तो बहुत ज़्यादा करवाती है, बट हाँ यहाँ के एक्सपीरियंस की मैटर होता है और सीखने को बहुत कुछ मिलता है। आ, मैंने खुद कभी वैपकॉस वालों के साथ काम किया है, बट वो बहुत पुरानी बात है, इसलिए मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। काफ़ी अच्छी पीएसयू है, जो लोग चाहे अप्लाई कर सकते हैं। सारी इसकी जानकारी आपको आ, हमारी वेबसाइट पे मिल जाए। कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आई है हमारी वेबसाइट पे चले जाइएगा, गवर्नमेंट जॉब के सेक्शन में जैसे कि आप देख पा रहे हो वैपकॉस के पेज पे चले जाइएगा, आप देख सकते हो website, notification, annexure A, B, C और डी सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसी के अलावा फॉर्म भी आप जाके यहीं से डाउनलोड करके भेज भी सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है। तो जो लोग चाहे अप्लाई कर सकते हैं। So thank you and God bless all of you. Video पसंद आया है लाइक करें, शेयर करो, सब्सक्राइब करें।